दोस्तों, New Zealand के हाथों रविवार को Afghanistan के हार के साथ ही Team India अपनी मेजबानी में हुए टी ट्वेंटी विश्व कप से बाहर हो गई। उन्नीस सौ बानवे के बाद ये पहली बार हुआ जब टीम एक मैच रहते हुए विश्व कप के सेमीफाइनल में पहुंचने के दौर से बाहर हो गई। उनके बाहर होते ही Team India के एक दौर का अंत हो गया। दोस्तों, अब आपको भविष्य में कभी भी मैदान पर मुख्य कोच रवि शास्त्री और कप्तान virat kohli की जोड़ी नहीं दिखेगी। शास्त्री का कार्यकाल इस टूर्नामेंट तक ही था और 17 तारीख से भारत में New Zealand के खिलाफ शुरू हो रही टी ट्वेंटी सीरीज से पूर्व भारतीय कप्तान राहुल द्रविड़ अब ये जिम्मा संभालेंगे। इनके साथ ही virat kohli का भी टी ट्वेंटी कप्तान के तौर पर सफर खत्म हो गया। उन्होंने इस टूर्नामेंट से पहले ही कहा था कि वह टी ट्वेंटी विश्व कप के बाद सबसे छोटे परफॉर्म की कमान छोड़ देंगे। हालांकि दोस्तों, खबर यह आ रही है कि उन्हें वनडे की कप्तानी भी छोड़नी पड़ सकती है। उप कप्तान rohitsharma टी ट्वेंटी और वनडे के कप्तान बनने की दौड़ में सबसे आगे हैं। नामीबिया के खिलाफ मैच से पहले टॉस के समय विराट ने भी इस बात के संकेत दिए थे। मैच के बाद रवि शास्त्री ने भी उनकी तारीफ करते हुए कहा कि रोहित के पास अपना आइडिया है। उन्होंने मुंबई इंडियंस को 5 बार खिताब दिलाए। दैनिक जागरण ने भी सबसे पहले बताया कि विराट के बाद rohitsharma कप्तान बनेंगे और बीसीसीआई के एक सूत्र ने कहा कि कप्तान की दौड़ में सबसे आगे rohitsharma है और कुछ लोग राहुल को भी कप्तान बनाना चाहते हैं। अगर rohitsharma कप्तान होंगे तो राहुल उप कप्तान होंगे। सूत्र ने कहा कि बीसीसीआई ऐसा कप्तान चाहता है जो साल 2022 में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप और उनके अगले साल भारत में होने वाले वनडे विश्व कप में कप्तानी करे। इसका मतलब है कि विराट को वनडे की कप्तानी भी छोड़नी होगी। हालांकि दोस्तों, वह खिलाड़ी के तौर पर टीम का हिस्सा रहेंगे और टेस्ट टीम की कप्तानी भी करते नजर आएंगे। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि विराट के बाद अगला कप्तान कौन होगा? आप कमेंट करके जरूर बताएं।